जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लेके आए हैं एमीन्स का तीसरा वीडियो, जिसमें हम लोग जानेंगे tricky calculationofisomersisomersofamines. बच्चों एमीन्स में आइसोमर का एक क्वेश्चन जनरेट होता है जिसमें अक्सर हम लोग फंस जाते हैं, क्योंकि हम लोग आइसोमर कैलकुलेशन, आइसोमर की प्रैक्टिस तो करते हैं, लेकिन वो जनरल प्रैक्टिस होती है जहां पे हम लोग एमीन्स के एग्जाम्पल कम लेते हैं या उनको स्किप कर देते हैं। तो आज हम लोग फोकस करेंगे कुछ एग्जाम्पल के साथ एमीन्स के आइसोमर फाइंड आउट करने में। तो चलिए शुरू करते हैं। Rule 1, if given amines has a general formula CnH2n plus 3N, then it will be saturated amine and will show primary, secondary and tertiary degrees. आपको ध्यान रखना है कि आपके क्वेश्चन में जो आपको मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दिया है, अगर उसका type CnH2n plus 3N type का है या वो इससे मैच करता है, तो वहां पर primary, secondary, tertiary aliphatic amine isomers बनेंगे। ध्यान रखिएगा। Rule second, if general formula is CnH2n plus 1N, then it will be unsaturated amine. अगर आपके क्वेश्चन में दिया हुआ molecular formula CnH2n plus 1N type का है, तो वहां पर जितने भी आइसोमर बनेंगे वो अनसैचुरेटेड amine के होंगे। क्या ये आपको क्लियर है? तो बच्चों ये दो पॉइंट हैं, जनरल से पॉइंट है, शायद पहले आपने सुने भी होंगे, नहीं सुने तो ध्यान रखिएगा। इन पे बेस हम लोग अब प्रैक्टिस करते हैं और देखते हैं कि हम लोग कैसे गिवन क्वेश्चंस के पॉसिबल आइसोमर निकाल सकते हैं। बच्चों क्वेश्चन के साथ क्लियर करते हैं। Draw possible isomers for the given molecular formulae C3H9N, C4H11N and C6H15N। बच्चों यहाँ पे तीन मॉलिक्यूलर फॉर्मूले दिए हैं, इन तीनों मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के लिए आपको पॉसिबल आइसोमेरिक amine यहाँ पे जनरेट करने हैं, दिखाने हैं। तो आइए एक एक करके हम लोग प्रैक्टिस करते हैं और ये तीनों एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आए हैं और आते रहेंगे। तो आइए आज आपकी सारी शंकाएं, सारी समस्याएं दूर कर देते हैं, लेकिन उसके लिए आपको मेरे साथ जुड़े रहना पड़ेगा, लेकिन ध्यान से। यहाँ पे हमने मॉलिक्यूलर फॉर्मूला C3H9N ले लिया है, तो आप ये देखिए कि दो पॉइंट आपको बताए थे, एक सैचुरेट के लिए, एक अनसैचुरेट के लिए। ये किस टाइप का है? It's C N H two N plus three N.
इसका जो टाइप है ये टाइप इससे मैच करता है कि नहीं करता है, पहले तो आप ये चेक कर लीजिए। सही कहा आपने कि सर ये इससे मैच कर रहा है, ये इस टाइप का है। क्लियर हुआ? और जब ये इस टाइप का होगा तो यहाँ पे primary, secondary, tertiary aliphatic amine possible होंगे। तो आइए हम लोग एक एक करके बनाते हैं। बच्चों पहले प्राइमरी amine के लिए जाएंगे। आप देखिए कितने कार्बन है सर, तीन कार्बन है। तो मैंने सिंपली किया कुछ नहीं है, तीन कार्बन की चेन बना ली है। और प्राइमरी amine आप जानते हैं जब NH3 के एक H को रिप्लेस करके कार्बन आ जाता है तो ये प्राइमरी amine कहलाता है। मैंने यहां पर यह दिखाया, क्या ये आपको क्लियर है? अब मैं क्या करता हूं, यहां पे इसके H को पूरा कर देता हूं, वैलेंसी पूरी कर देता हूं कार्बन की, ये मैं ऊपर लिख देता हूं ताकि आपके लिए इजी हो जाए एटम्स के काउंटिंग के लिए। तो आप यहां पे काउंट कर लीजिए कि क्या ये जो स्ट्रक्चर बनाया है इसका ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होगा या नहीं होगा, चेक कीजिए जी। देखिए सी एच थ्री तीन कार्बन हो गए sir, three two five two seven two nine, hydrogen nine हो गए और एक एन हो गया, तो ये हमारा प्राइमरी amine तैयार हो गया है। अब दूसरे स्ट्रक्चर के लिए जाते हैं, सोचिए सर कैसा होगा। अब यहां पे तीन कार्बन की चेन है, आप यहीं पर चेंज कीजिए, इस चेन को थोड़ा सा ब्रांच कर दीजिए। सही बोला आपने, ब्रांच कर दीजिए, यानी कि यहां पे कुछ ऐसे अगर मैं कर देता हूं तो क्या मेरा amine प्राइमरी है? हाँ सर ये अब भी प्राइमरी है। क्लियर हुआ? तो ये प्राइमरी हो गया हमारा, ये वाला प्राइमरी amine हो गया, ये दोनों आइसोमर हैं। और यहां पे वैलेंसी पूरी करेंगे हम लोग हाइड्रोजन की हेल्प से, तो यहां पे कार्बन की एक वैलेंसी है, एक बॉन्ड है, तो मुझको यहां पे सी एच थ्री लगाना पड़ेगा। क्लियर हुआ? कार्बन की चार वैलेंसी होती है आप जानते हैं। यहां पे देखिए कार्बन की एक वैलेंसी, दो वैलेंसी, तीन वैलेंसी, एक वैलेंसी का मैं तो केवल एक एच लगाइए, यहां पे केवल एक बॉन्ड है, एक वैलेंसी है, तो तीन बाकी है, तो तीन एच लगा दीजिए। काउंट कर लीजिए, molecular formula C three H nine N ही आएगा। क्लियर? अब थोड़ा सा और सोचते हैं सर, प्राइमरी की कोई और पॉसिबिलिटी नहीं है यहां पर, आप ट्राई कर सकते हैं अपने लेवल पे। अब हम लोग जाएंगे सेकेंडरी के लिए। सेकेंडरी जो amine होता है आप जानते हैं, उसके लिए आपको वहां पर अमोनिया एन एच थ्री के दो एच निकालने पड़ते हैं। ध्यान से देखिए, मैंने दो एच निकाल दिए। क्लियर हुआ आपको? अब दो एच निकालने के बाद यहां पर ये देखिए नाइट्रोजन की दो वैलेंसी खाली हो गई क्योंकि दो एच निकाले, दो वैलेंसी हो गई। अब मैं यहां पे कार्बन जोड़ रहा हूं, ये देखिए मैंने ये जोड़ दिया। पहली बात कि ये जो amine बना है ये कौन सा है, तो आंसर है सेकेंडरी amine बना है। अब यहां पे वैलेंसी पूरी कर लीजिए, कार्बन की एक वैलेंसी है, तीन वैलेंसी बाकी है तो तीन एच लगा दीजिए। सर यहां पे दो वैलेंसी कार्बन के दो बॉन्ड हो गए, दो बाकी है तो एच टू लगा दीजिए और यहां पे सी एच थ्री कर दीजिए। फॉर्मूला चेक कर लीजिए, क्या C three H nine N होगा?
अगर फॉर्मूला सही आ रहा है तो हमारा जो आइसोमर का हमने स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है वो भी सही ही होगा। तो सेकेंडरी amine की कोई और पॉसिबिलिटी यहां पर नहीं बनती है। वो तब होता है जब कार्बन का नंबर ज्यादा होता है। यहां पे तीन ही कार्बन, तो सेकेंडरी कार्बन और ज्यादा कोई अगला स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं है। तो प्राइमरी amine भी हो गया है, सेकेंडरी भी हो गया है, अब टर्शियरी amine बचा है। टर्शियरी amine आप जानते हैं, टर्शियरी amine वो होता है बच्चों जब अमोनिया NH3 के तीनों H को आप रिप्लेस कर देते हैं, तीनों H को हटा देते हैं, सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। तो यहां पे ये हमारा, मैंने एक कार्बन यहां लगाया, एक यहां लगाया, एक यहां लगाया, तीन कार्बन तो आ चुके हैं। जानते हैं कि आप यहां पे वैलेंसी पूरा करने के लिए CH3 लगा दिया। अब देखिए ये जो आपका amine बना है ये टर्शियरी amine है, क्लियर हुआ, और फॉर्मूला भी सेम ही जा रहा है। तो यहां पर C3H9N given molecular फॉर्मूले के लिए चार पॉसिबल amine आइसोमर ये वाले होंगे। क्या आपको क्लियर है? प्रैक्टिस कीजिए, अगर कोई पांचवा मिले तो कमेंट सेक्शन में भेज सकते हैं। अब हम लोग अगली जो हमारी प्रॉब्लम है वो है हमारी C four H eleven nine के लिए, इसको लेते हैं। अगला C four H eleven nine है बच्चों, आपको ये देखना है कि इसका टाइप क्या है। क्या इसका type C N H two N plus three N के सिमिलर है, क्या ये इस टाइप का है, क्या इसको फॉलो करता है? तो शायद हाँ, ये इसको फॉलो करता है। इसका मतलब कि यहां पे तीनों प्राइमरी, सेकेंडरी और tertiary amine, aliphatic amine possible है और वो ही हमको ड्रॉ करके देखने हैं। तो आइए शुरू करेंगे हम। सर पहले प्राइमरी amine के लिए जाएंगे तो प्राइमरी amine के लिए चार कार्बन है, तो सिंपली कुछ मत कीजिए, परेशान मत होइए, चार कार्बन को आपस में जोड़ दीजिए सिंगल बॉन्ड से, क्योंकि सैचुरेटेड amine है, एलिफेटिक amine है। ये लीजिए। अब यहां पर जो बाकी के चार कार्बन आ गए हैं, वैलेंसी पूरी करनी है तो आप यहां पे H को चिपकाते जाइए, कार्बन के बॉन्ड काउंट कर लीजिए। कार्बन ने एक बॉन्ड बनाया, एक वैलेंसी हो गया, तीन वैलेंसी बाकी है, तो यहाँ पे S3 लगा दिया है। तो बच्चों देखिए मैंने यहाँ पे कार्बन का नंबर चेंज कर दिया है और ये हमारा आइसोमर यहाँ पे बन गया अगला सेकेंडरी amine का। तो क्लियर हुआ। तो प्राइमरी amine के हमारे one two three four five example है, पांच आइसोमर बनेंगे C four H eleven N के प्राइमरी amine के। याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, जहां वन डिग्री लिखा है प्राइमरी एमीन्स के एग्जाम्पल है। एग्जाम में क्लियरली प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शियरी से भी पूछता है। अगर पूछेगा C four H eleven nine के लिए कितने प्राइमरी amine आइसोमर पॉसिबल हैं, तो आंसर आपका पांच होगा। लेकिन अगर सेकेंडरी amine के लिए पूछता है तो आंसर थ्री होगा, तीन आइसोमर बनेंगे। और अगर टर्शियरी के लिए पूछता है तो टर्शियरी के लिए आप नाइट्रोजन लिखिए और उसकी तीन वैलेंसी जोड़ निकाल के कार्बन जोड़ दीजिए।
देखिए बच्चों, चार कार्बन पूरे हो गए हैं। अब यहां पे वैलेंसी सिर्फ पूरी करनी है। ये लीजिए, हमने वैलेंसी यहाँ पे पूरी कर दी है, आप देख सकते हैं। फॉर्मूला चेक कर लीजिए। सवाल है आपसे कौन सा amine होगा, जवाब आप बिल्कुल सही देते हैं, टर्शियरी amine होगा, ये क्लियर है आपको। अब यहाँ पे और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है टर्शियरी amine के लिए। अब अगर कोई पूछता है कि C four H eleven nine के लिए कुल टोटल नंबर ऑफ isomers, कुल कितने समावयवी या कुल कितने आइसोमर बनेंगे, तो कुल का मतलब होता है प्राइमरी, सारे सेकेंडरी और सारे टर्शियरी, इन सबको जोड़ना होता है। तो बात करते हैं, यहां पे मैं लिख रहा हूं आपके लिए, इसको बात को समझिए गंभीरता से, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बहुत बनते हैं। देखिए मैंने क्या लिखा, आप तो ज्ञानी हैं जी, बिल्कुल सही। प्राइमरी आइसोमर कितने दिखाई दे रहे हैं, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, पांच, यहां पे पांच लिखूंगा। सेकेंडरी आइसोमर आपको तीन दिख रहे हैं और टर्शियरी केवल एक दिख रहा है। अब वो बोलेगा टोटल कितने आइसोमर, कितने आइसोमर थे, तो टोटल आइसोमर का वैल्यू का इसके लिए आपको ये जोड़ना पड़ेगा और ये आंसर होगा फाइव थ्री एट नाइन। तो इसका आंसर नाइन है भैया जी। तो ये आपको ड्रॉ करना आया होगा। C four H eleven nine के लिए टोटल आइसोमर नौ है, प्राइमरी पांच है, सेकेंडरी तीन है, टर्शियरी एक है। होपफुली ये आपको क्लियर हुआ होगा। अब हम लोग चलते हैं अपने थोड़े से और अपर लेवल की तरफ, थोड़ा सा और मुश्किलें बढ़नी है। जैसे जैसे कार्बन का नंबर बढ़ेगा मुश्किलें बढ़ती जाएंगी, क्योंकि आइसोमर का नंबर भी बढ़ेगा। बच्चों हमारी अगली और थर्ड प्रॉब्लम थी सी सिक्स एच फिफ्टीन एन। इसके लिए आपको तो अगर टोटल आइसोमर या आइसोमर की बात कर रहे हैं तो इन तीनों का सम निकालना है, और सम तभी आएगा जब आप प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी को ड्रॉ करने में आप एक्सपर्ट होंगे। तो बिना टाइम गंवाए हम लोग शुरू करते हैं। पहले हम लोग जाएंगे प्राइमरी amine के लिए, जैसे हम पहले वाले दो एग्जाम्पल में किया है बिल्कुल वैसे ही फॉलो करना है। आइए मेरे साथ। तो पहले छह कार्बन की बनाएंगे चेन, शुरू कर रहे हैं one two three four five six और यहां पे लगा दिया एन एच टू। क्या ये आपको क्लियर है? अब बाकी पूरा कर देते हैं हम लोग यहाँ पे एच लगा के, तो कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। उसके लिए आप लगाते हैं तो देखिए सी एच थ्री, यहाँ पे सी एच टू, यहाँ पे सी एच टू, ये ऊपर लिख देता हूं ताकि काउंटिंग करना इजी बन जाए। तो ये हमारा amine है जी प्राइमरी, ये प्राइमरी amine का पहला आइसोमर बनाया, पहला स्ट्रक्चर बनाया। अब दूसरे के लिए चलते हैं। दूसरे के लिए सिंपल है जी, यहाँ पे ब्रांचिंग करनी शुरू कर दीजिए, छह की जगह पांच कार्बन की चेन बना लीजिए। तो ये देखिए मैंने चार और ये पांच कार्बन की चेन बन गई, एन एच टू ग्रुप लगा दिया, ये हमारा प्राइमरी एमिनो ग्रुप हो गया है जी। क्लियर है आपको? This is the primary amino group. अब बाकी आपको करना कुछ नहीं है, वैलेंसी पूरी कर देनी है। तो।
लेकिन अभी एक कार्बन शॉर्ट है सर, वो हमने आपको बताया था कि यहाँ पे ब्रांच करेंगे तो एक कार्बन आप जब नीचे की तरफ लेके जाएंगे हम कीजिएगा, it means यहाँ पे एच कीजिएगा, क्लियर है, और ये सी एच थ्री हो जाएगा। काउंटिंग कर लीजिएगा, फॉर्मूला सही आएगा, एम एफ आपका सही आएगा। अब अगली पॉसिबिलिटीज देखिए कि सर ये जो आपने यहां पे अगर काउंटिंग करते हैं तो वन, ये देखिए टू, ये देखिए थ्री, ये देखिए फोर, ये देखिए फाइव। अब आप थोड़ा सोचिए कि जो ब्रांच में आपने मिथाइल लगाया है ये आपका दूसरे कार्बन पे लगा है सर, ये दूसरे पे लगा है, ये पहले पे भी तो लग सकता है, ये तीसरे पे भी लग सकता है, और ये चौथे और पांचवे भी लग सकता है। बस इतना ही सोचना है और सी एच थ्री को घुमाते चले जाना है। तो अगले स्ट्रक्चर में मैं इसको घुमा रहा हूं बच्चों आपके लिए, आपको देखना है कि क्या वो सही होगा। चार कार्बन हो गए, पांच हो गए, देखिए मैंने यहां पे लगा दिया। ये मेरा पूछता हूं मैं आपसे कौन सा amine है, तो आंसर है ये भी प्राइमरी amine है। वैलेंसी पूरी करेंगे तो आपका फॉर्मूला बिल्कुल सही आएगा, यानी कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जब मैच करेगा तो आपका आइसोमर भी सही होगा। यहाँ पे सॉरी एच आएगा बच्चों, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी चार हो रही है, यहाँ पे थ्री आएगा। चेक कर लीजिएगा। अब देखिए मैंने इसको लगाया कहां पे है, आप फोकस कीजिए, मैंने इसको पहले पे लगाया था और यहां पे मैंने मिथाइल को सेकंड पे लगाया था, हम लोग थर्ड पे लगाएंगे तो one two three four five, पांच कार्बन की चेन है भाई, इसमें एन एच टू लगाया है और हमको यहाँ पे वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे तीसरे कार्बन पे लगाना है, तो मैंने सी एच थ्री यहाँ पे लगा दिया। क्या ये क्लियर है आपको? और सवाल वही कि ये कौन सा amine है भाई, तो ये प्राइमरी amine होगा जी। क्लियर हुआ? अब आप वैलेंसी पूरी कर दीजिए और फॉर्मूले को चेक कर लीजिए कि जो आपने स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है क्या उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सही आ रहा है। सही आना जरूरी है। तीन चार पांच, ये काउंटिंग है बच्चों। अभी आप काउंट करते रहिएगा क्योंकि ये बहुत सारे बनने वाले हैं, तो फिर आपको ये ध्यान रखना है क्योंकि ये स्लाइड आपकी आगे चलती रहेगी तो ये छूट ना जाए। तो देखिए मैंने अभी कहां पे लगाया सर, मैंने पहले कार्बन पे लगा दिया, ये रहा पहले पे, फिर मैंने दूसरे पे लगाया, तीसरे पे लगाया। अब हम लोग चौथे के लिए जाएंगे। तो इस तरीके से आप बहुत सारे प्राइमरी amine की यहाँ पॉसिबिलिटीज है वो आपको तलाशते रहना है। अब देखिए मैंने क्या किया, अगले स्ट्रक्चर में प्राइमरी amine है पर कार्बन की चेन छोटी कर दी है, चार कार्बन की चेन कर दी है। अब मैं यहाँ पे एक काम कर सकता हूं कि जो दो कार्बन मेरे यहाँ पे मिसिंग है, जो लैक कर रहे हैं, जिनकी कमी है, मैं यहाँ पे उनको जोड़ सकता हूं। तो मैं सर उनको कहां पे जोड़ूं, अगर मैं यहां पे जोड़ूं तो ये देखिए एक स्ट्रक्चर ये बनेगा। अगला सर ये आपने पहले कार्बन पे लगाया, क्या होगा अगर आप इसको इन दो कार्बन को दूसरे कार्बन पे जोड़ देते हैं तो अगला स्ट्रक्चर प्राइमरी amine का अगला आइसोमर कुछ ऐसा होगा। क्लियर हुआ? क्या होगा सर अगर आप इसको, बिल्कुल सही समझ रहे हैं आप, अगर आप इसको तीसरे कार्बन पे जोड़ देते हैं तो देखिए बच्चों मैंने यहाँ पे कुछ और प्राइमरी amine के आइसोमर जनरेट करे हैं, ये देखिए। और जब आपको लगे कि दो स्ट्रक्चर हमने दोबारा रिपीट कर दिए हैं तो उसका बेस्ट वे होता है कि आप वहां पर उसका आईयूपीएसी नेमिंग कर लीजिए, तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि जो स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है वो गलत है या सही है। अब बच्चों इसी पर हम लोग ब्रांचिंग का तरीका बदल देते हैं। हमने ये दो कार्बन जो है एक तरफ लगाए हैं, अगर हम लोग दो कार्बन एक कार्बन पे ना लगा के दूसरी तरफ लगा दें, यानी एक एक कार्बन लगाएं, तो देखिए क्या होगा। तो बच्चों अगला जो प्राइमरी पॉसिबल isomers है वो कुछ ऐसा होगा। हमने चार कार्बन की चेन ऊपर ली थी, चार की यहाँ पर ले रहे हैं, और देखिए इस वाले कार्बन पे मैंने एच लगा दिया और इस पे एच लगा दिया। क्या ये आपको क्लियर है? और बाकी तो आप जानते हैं कि यहाँ पे आपको सिर्फ वैलेंसी पूरी कर लेनी है, वो मैं आगे ड्रॉ नहीं करूंगा, वो आप खुद चेक कर लीजिएगा। सवाल आपसे वही है, कौन सा amine है, जवाब सही दिया आपने, प्राइमरी amine है जी ये। अब अगली पॉसिबिलिटीज देखिए, ये जो आपने इस पहले कार्बन पे दो मिथाइल लगाए हैं, अगर ये चेन में दूसरे तीसरे चौथे पे लगाएंगे तो आपका स्ट्रक्चर कुछ बदल जाएगा, यानी आपको एक नया आइसोमर प्राइमरी amine मिल जाएगा। क्लियर है? आप देख पा रहे हैं। सवाल कौन सा है, पूछेंगे फिर से आपसे वही कि कौन सा amine है, तो amine हमारा प्राइमरी होगा। ये अगला स्ट्रक्चर हो गया बच्चों। अब ये दोनों मिथाइल हम लोग इस वाले कार्बन पे लगाएंगे तो आपका अगला आइसोमर भी तैयार हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे हमने दूसरे पे लगाया था, ये फर्स्ट कार्बन, ये सेकंड कार्बन, ये थर्ड कार्बन, ये फोर्थ कार्बन। एमिनो ग्रुप से अगले कार्बन से काउंटिंग शुरू करते हैं, तो इस बार सेकंड की बजाय हम लोग थर्ड पे लगा देते हैं ब्रांच। क्लियर हुआ? डाइमिथाइल जो है हमने यहाँ पे थर्ड कार्बन पे लगाया, और ये हमारा अगला बच्चों, ये हमारा अगला possible primary amine isomer develop हो गया। सर यहां पे आप ये डाइमिथाइल फोर्थ पे भी लगा सकते हैं कुछ ऐसे, ये देखिए वैलेंसी पूरी कर लीजिएगा बेटा, समय थोड़ा कम है, बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी फिर अपलोड नहीं हो पाती है। ये देखिए ये भी प्राइमरी amine ही है। क्या आपको क्लियर है? तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लगातार आपका जो कार्बन है, जो चेन है, वो बदल रही है। अब ये स्ट्रक्चर जो यहाँ पे बनाया है ये पहले वाले इस स्ट्रक्चर के सिमिलर है। ध्यान से देखिए, इस चेन को अगर थोड़ा मोड़ेंगे तो ये कार्बन ऊपर पहुंच जाएगा। यहाँ पे ये दोनों सेम है, यानी कि ये स्ट्रक्चर जो मैंने बनाया है ये गलत हो गया, रिपीट हो गया है, ये नहीं काउंट कीजिएगा। ऐसे आप चेक कर सकते हैं। क्लियर हुआ आपको? एक पॉसिबिलिटी और है बच्चों कि यहां पर ये जो मिथाइल आप लगा रहे हैं वो एडजेसेंट कार्बन पे, यानी फर्स्ट पे।
सेकंड पे हमने लगा दिया। तो देखिए ये एक नया आइसोमर तैयार हो गया। पहला आंसर पूछेंगे, आंसर तो आप जानते ही हैं, प्राइमरी amine हो गया ये भी हमारा। एक पॉसिबिलिटी और है कि जो दूसरे कार्बन पे आपने लगाया है ये आप लगा दीजिए यहाँ पे थर्ड पे। ये देखिए बच्चों, ये तैयार हो गया आपका एक और प्राइमरी amine. क्लियर हुआ आपको? ये देखिए यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी ये भी है बच्चों, यहाँ पे ये देखिए कि हम लोग यहाँ पे फर्स्ट पे और फोर्थ पे लगा दें। ये देखिए ये भी आपका बन गया है प्राइमरी amine. क्लियर हुआ? ये देखिए कितने सारे प्राइमरी amine आप लोग बना चुके हैं। अभी पॉसिबिलिटीज खत्म नहीं हुई है, चालू है। अगली में क्या करेंगे, चार कार्बन की चेन को थोड़ा सा और छोटा कर दे, तीन पे ले आते हैं इस बार। बच्चों देखिए वन टू थ्री, हमने तीन कार्बन की चेन ली और यहाँ पे NH2 लगा दिया। ये कौन सा amine है जी? सही कहा आपने, ये प्राइमरी amine है। देखिए तीन कार्बन की कमी है हमारे, तो तीन कार्बन जो आप यहाँ पे लगाएँगे वो कुछ ऐसे भी लगा सकते हैं। ये देखिए वैलेंसी पूरी कर लीजिएगा। क्लियर हुआ? कुछ हमारे प्राइमरी amine यहाँ पर तैयार हो गए हैं। अब हम लोग सेकेंडरी amine के लिए जाएँगे। आप यहाँ पे ऐसे NH लिख लीजिए तो आपको सेकेंडरी amine लिखना आसान रहेगा। आपके पास छह कार्बन थे। देखिए मैंने क्या किया, एक तरफ मैं पाँच carbon, one two three four five carbon और एक तरफ एक कार्बन लगा देता हूं। वैलेंसी पूरी कर लीजिएगा। This will be your secondary amine. Clear हुआ? तो सेकेंडरी amine का एक ये बना। अब सेकेंडरी amine जो है मेटामेरिज्म शो करता है। आप यहाँ पे कार्बन का नंबर घुमाते रहिए। इस तरफ पहले पांच थे तो इस बार अब आप चार कर दीजिए। अगले स्ट्रक्चर में इस तरफ यहाँ पे दो हो जाएँगे। क्लियर हुआ? ये भी आपका तैयार हो गया एक और आइसोमर सेकेंडरी amine. क्लियर हुआ? अब एक कार्बन और घुमा दीजिए तो कैसे दिखाई पड़ेगा स्ट्रक्चर? ये देखिए यहाँ पे तीन कर देते हैं लेफ्ट साइड और राइट साइड भी हम लोग तीन कर देते हैं। तो बच्चों ये वाला भी आपका सेकेंडरी amine तैयार हो गया। क्लियर है आपको? पॉसिबिलिटीज ये है कि यहाँ पे आपको ब्रांचिंग कर देनी है। तो बच्चों आपको करना क्या है, ये देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूं, यहाँ पे चार कार्बन की चेन बनाता हूं और यहाँ पे ये मैंने NH लिखा, इसके दोनों तरफ कार्बन लगा। देखिए ये बन गया हमारा सेकेंडरी amine. अब आप जानते हैं कि इस कार्बन की पोजीशन आप चेंज करते हुए चले जाएँगे तो अगले कुछ आइसोमर आपके ऐसे दिखाई पड़ेंगे। क्लियर है? इसको यहां पर ले आइए बच्चों, ये देखिए ये यहां पे सेकंड की बजाय इस बार थर्ड पे आएगा बच्चों। क्लियर हुआ? ये सारे के सारे आपके सेकेंडरी amine बनते जा रहे हैं।
अब आप और सोचिए कि आप और क्या कर सकते हैं सेकेंडरी amine के लिए। सर इसी ब्रांचिंग को अगर थोड़ा छोटा करें, यानी कि देखिए तीन कार्बन की चेन ले ली है हमने, ध्यान से देखो बच्चों, पहले चार की थी, अब तीन की कर दी है, क्लियर हुआ। और तीन की करने के बाद हम यहाँ पर इधर एनएच, ये हमारा सेकेंडरी अमीनो ग्रुप हो गया, और इधर दो कार्बन ले लेते हैं, क्लियर हुआ। अब एक पॉसिबिलिटीज और है कि यहाँ पे हम ब्रांच कर दें, ये देखिए यहाँ पर तीन में हमने ब्रांचिंग कर दी और ये हमारा अगला आइसोमर तैयार हो गया। यहाँ पे आप एक कार्बन और बढ़ा सकते हैं क्योंकि छह कार्बन करने हैं आपको, ये देखिए तैयार हो गया। अगले में आप सोचिए कि क्या हो सकता है, सोचना आपको पड़ेगा। तो अगला स्ट्रक्चर आप कुछ ऐसा बना सकते हैं बच्चों, ये देखिए, देखिए इन सब, ये जितने भी एग्जाम्पल आपने भी ड्रॉ किए हैं ये सब सेकेंडरी amine के हैं जी। क्लियर हुआ। तो अब तक आप कुल यहां पर one two three four five six seven eight nine, nine आप सेकेंडरी amine बना चुके हैं। आपको और देखना है ड्रॉ करके, अगर कोई amine छूट जाता है तो हमको बताना है। मेरे हिसाब से तो मुझे अभी नाइन ही दिखाई दे रहे हैं। क्लियर है। अब चलते हैं टर्शियरी amine के लिए। इनको ऐसे लिख लीजिए, ये आपका टर्शियरी अमीनो ग्रुप तैयार हो गया। अब इस पे कार्बन लगा दीजिए, दो कार्बन आ गए हैं। अब आपके पास केवल चार कार्बन बचे हैं। क्लियर हुआ। Four carbon, five carbon, six carbon, ये आपका हो गया टर्शियरी amine का पहला एग्जाम्पल। वैलेंसी पूरी करने मत भूलिएगा और चेक भी कर लीजिएगा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। अब दूसरे स्ट्रक्चर के लिए मैं फिर से यहाँ पे बनाता हूं टर्शियरी अमीनो ग्रुप। एक कार्बन तो यहाँ फिक्स ही है बच्चों। अगले में मैं यहाँ पे बच्चों क्या करूंगा, यहाँ पे चेन में ब्रांचिंग शुरू कर देता हूं। अगर आप कहें तो ये लीजिए, ये देखिए यहाँ पे ये भी हमारा टर्शियरी amine हो गया। अगला स्ट्रक्चर अगर ड्रॉ करते हैं तो ये देखिए मैं यहाँ पे ये ब्रांचिंग यहाँ पे ले आता हूं, कोई दिक्कत होने वाली नहीं चाहिए आपको। क्लियर हुआ। अब यहाँ पे थोड़ा सोचिए कि आप क्या कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे ये देखिए, ये देखिए एक आइसोमर आपका ये बनता हुआ दिखाई देगा आपको, ये भी टर्शियरी amine है। तो देखिए ये आपने टर्शियरी बनाया, ये आपका टर्शियरी आया, ये आपका टर्शियरी आया। अब आपको सोचना है कि क्या मेरा और टर्शियरी हो सकता है। देखिए बच्चों मैंने यहाँ पे ट्राई किया है, यहाँ पे एक स्ट्रक्चर और ड्रॉ किया है टर्शियरी amine के लिए, ये आपको चेक करना है। देखिए यहाँ पे टर्शियरी amine पे एक मिथाइल लगा है, यहाँ पे दो मिथाइल थे। देखिए ध्यान से, थोड़ा उससे, जी बिल्कुल थोड़ा उससे अलग है। तो आपको ट्राई करना है कि क्या यहाँ पे एक स्ट्रक्चर और पॉसिबिलिटीज लग रही है, वो आपको ड्रॉ करना है और कमेंट सेक्शन में हमको भेजना है। तो यहाँ पे एक सवाल बचा है कि कितने प्राइमरी, कितने सेकेंडरी और कितने टर्शरी। आइए देखते हैं। तो बच्चों देखिए, प्राइमरी आइसोमर यहाँ पंद्रह बन रहे हैं, सेकेंडरी आइसोमर amine के यहाँ पे नाइन बन रहे हैं, टर्शरी के पंद्रह बन रहे हैं। तो अगर कोई पूछता है टोटल आइसोमर्स, तो टोटल आइसोमर बोले या केवल आइसोमर बोले, तब उसका आंसर होगा fifteen plus nine plus five. Answer कितना आएगा सर, जोड़ लीजिए, बिल्कुल सही, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन isomers बनेंगे। एक इसमें लग रहा है कि अगर आप ड्रॉ कर सकते हैं, पॉसिबिलिटीज बनाते हैं, चेक कीजिए तो शायद थर्टी या थर्टी वन भी हो जाए। मैं वेट करूंगा आपका कमेंट सेक्शन में, मुझे खुशी होगी जब कोई बच्चा एक या दो और पॉसिबल आइसोमर्स के कैलकुलेट कर सके। आपके लिए जस्ट चैलेंज के लिए छोड़ दिया है, ट्राई कीजिए और आंसर को हमें भेजिए अगर आप यहाँ पे ट्वेंटी नाइन प्लस आंसर निकाल सकते हैं तो। होपफुली ये आपको क्लियर हुआ होगा। तो बच्चों आज हमने वो तीन amine के क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किए हैं जो एग्जाम में आते हैं, आते रहेंगे और बच्चों को बहुत ज्यादा डराते हैं। ये कैसे होगा, प्रैक्टिस कीजिए और इनको आप कमांड कर लीजिए, फिर ये क्वेश्चन आपसे बच नहीं पाएगा। होपफुली ये आपको क्लियर हुआ होगा।